Welcome दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल एग्जाम तक में। दोस्तों आज के वीडियो में बात करने वाले हैं लखनऊ मेट्रो रेल कॉरपोरेशन का क्वेश्चन पेपर। यह पेपर 2016 का क्वेश्चन पेपर है। यहाँ पर आप देख सकते हैं 17 मार्च 2016 को यह पेपर कंडक्ट किया गया था। फर्स्ट पाली का ये क्वेश्चन पेपर है। इसके बाद हम सेकंड पाली का भी क्वेश्चन पेपर अपलोड करेंगे। तो जूनियर इंजीनियर इलेक्ट्रिकल का क्वेश्चन पेपर है और मेंटेनर का क्वेश्चन पेपर ऑलरेडी अपलोड किया जा चुका है। अगर आपने नहीं देखा है तो आप ज़रूर देखिए। यह क्वेश्चन पेपर आपके लिए, अगर आप मेंटेनर एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं तो भी आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, क्योंकि क्वेश्चन का लेवल जो है आपके मेंटेनर लेवल का काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चन यहाँ पर मिल जाएगा। तो आप इस वीडियो को कंप्लीट देखिएगा। यहाँ पर आप क्वेश्चनों का लेवल देख सकते हैं। पहला क्वेश्चन पूछा गया है, सर्किट ब्रेकर के संपर्कों के बीच आर्क के प्रतिरोध की वृद्धि कितनी होती है? जिसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर वन, आर्क को बहुत सारी सीरीज आर्कों में विभाजित करना। अगला क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है, निम्नलिखित सर्किट ब्रेकर में से सबसे अधिक अचालक ताकत किसमें होती है? तो करेक्ट आंसर है वैक्यूम सर्किट ब्रेकर में सबसे ज़्यादा अचालक ताकत होती है। तीसरा क्वेश्चन पूछा गया है, स्थिर गति के साथ अलग से जोड़े गए डीसी जनरेटर के मामले में जब फील्ड करंट में वृद्धि की जाती है तो क्या होता है? उसमें उत्पन्न ईएमएफ सीधे जो है अनुपात में बढ़ती है। टोटल यहाँ पर जेई लेवल में टोटल एक यहाँ पर तो टोटल यहाँ पर 120 क्वेश्चन पूछे जाते हैं, जिसमें आपके 90 क्वेश्चन जो है टेक्निकल के रहते हैं, 30 क्वेश्चन यहाँ पर नॉन टेक्निकल के रहते हैं। तो जेई लेवल जो है थोड़ा सा यहाँ पर टफ रहता है। आपके मेंटेनर में जो है आपके 75 क्वेश्चन टेक्निकल के रहते हैं और 25 क्वेश्चन नॉन टेक्निकल के रहते हैं। तो यहाँ पर मैं सारे क्वेश्चन को डिस्प्ले कर देता हूँ, आप सभी यहाँ पर सारे क्वेश्चन को देख लीजिएगा। इसके बाद हम जो है इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक का क्वेश्चन पेपर भी अपलोड करने वाले हैं, तो आप उस वीडियो को भी देखिएगा। जो भी कमेंट करेगा जो है कोई भी पेपर चाहिए तो हम ज़रूर अपलोड करेंगे, क्योंकि हमारे पास जो है सारे पेपर उपलब्ध रहते हैं। तो अगर आप कोई भी पेपर चाहते हैं तो कमेंट ज़रूर करिएगा, कौन सा पेपर आप चाहते हैं, हम जो है ज़रूर अपलोड करेंगे। यहाँ पर जो है सारे टेक्निकल के क्वेश्चन हम दिखा देंगे। इसके बाद नॉन टेक्निकल का भी दिखा देंगे कि किस टाइप के जो है क्वेश्चन पूछे जाते हैं।
यहाँ पर कुछ क्वेश्चन जो है कट गए हैं क्योंकि इसके आंसर की जो है सही से डाउनलोड नहीं हो पाई थी, इसलिए कुछ क्वेश्चन आपको जो है मिस प्रिंट मिल सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर आ चुका है नॉन टेक्निकल का पोर्शन। यहाँ पर टोटल देख सकते हैं टेक्निकल के नब्बे क्वेश्चन हो चुके हैं। अब जो है यहाँ पर नॉन टेक्निकल के इंग्लिश के क्वेश्चन आ चुके हैं। तो इंग्लिश के टोटल यहाँ पर दस क्वेश्चन हैं, तो दस क्वेश्चन इंग्लिश के हो गए। इसके बाद आ चुका है मैथ के क्वेश्चन। तो यहाँ पर मैथ का लेवल आप देख सकते हैं। तो मैथ का भी टोटल यहाँ पर, मैथ के टोटल यहाँ पर पंद्रह क्वेश्चन हैं। मैथ के जो है पंद्रह क्वेश्चन हो चुके हैं। अब इसके बाद आता है यहाँ पर जीके का क्वेश्चन। तो जीके और रीजनिंग, यहाँ पर रीजनिंग का क्वेश्चन दिया गया है, तो रीजनिंग का दस क्वेश्चन है। इसके बाद आ चुका है जीके का क्वेश्चन। जीके का जो है यहाँ पर पंद्रह क्वेश्चन है। तो आपको बता दें इंग्लिश के हो गए दस क्वेश्चन, मैथ के हो गए पंद्रह क्वेश्चन, रीजनिंग के हो गए दस क्वेश्चन और जीके के हो गए पंद्रह क्वेश्चन। तो पंद्रह पंद्रह तीस और बीस पचास, तो यहाँ पर टोटल एक सौ चालीस क्वेश्चन हो चुके हैं। तो उम्मीद है आपको यह वीडियो पसंद आया होगा। तो लाइक करिए, शेयर करिए, कमेंट करके बताइए कि आपको जो है पेपर कैसा लगा। और इसके बाद जो है इसका इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक ट्रेड का क्वेश्चन पेपर अपलोड किया जाएगा। तो जो भी कमेंट कर रहे थे तो आपके लिए पेपर आएगा ज़रूर। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching this video.